और छह महीने के अंदर वो इंसान जिसको डॉक्टर ने बोला कि तुम या तो मर जाओगे या बेड रिटर्न रहोगे, छह महीने के अंदर ही गॉट आउट ऑफ इट। एक नई साइंस आई जिसका नाम है एपिजेनेटिक्स, जिसने ये बताया कि आपका
कि भाई हमारे सोचने से हमारी कौन सी बीमारी पैदा हो जाती है।
लगभग लगभग सभी डिजीजेस साइकोसोमैटिक है। कहीं पे भी दर्द है, डॉक्टर के पास जा रहे हैं, दवाई खा रहे हैं, आराम नहीं आ रहा। पता है क्यों? क्योंकि वो इमोशन से पैदा हुई हुई डिजीज है।
दोस्तों नमस्कार, मैं doctor Amit Maheshwari legends of nation के इस लाइव प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मेरे साथ में एक ऐसी पर्सनैलिटी जो आपकी पर्सनैलिटी को बदल कर रख देंगे। मेरे साथ में है जाने माने motivational speaker and transformational speaker Anurag Rishi sir. Anurag sir, सबसे पहले आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है।
Thank you so much for having me here.
<laughs>
मतलब जितना मेरा स्वागत है उससे ज़्यादा आपका धन्यवाद है कि इस प्लेटफॉर्म की वजह से हम लोग मिल पाए। और you know कई बार ऐसा होता है कि सालों से हम एक दूसरे को ऑन स्क्रीन या इसी तरीके से हम किसी के माध्यम से बात कर रहे होते हैं, जान पा रहे होते हैं, लेकिन सामने मिलने का मौका मिला। So thank you so much.
लेकिन एक बात और है सर कि आजकल सोशल मीडिया और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस युग में ना हम बेशक बहुत कम समय मिल पाए, पर हमेशा ऐसा लगता है यार कल तो बात हुई थी, अभी कल ही तो आपने कुछ कहा था, मैंने सुना था।
कहाँ कनेक्टेड है। So true, so true.
यस और नो? तो सर आपको जैसे कि transformational speaker के रूप में जानते हैं, और ट्रांसफॉर्मेशन कई तरह का है, किसी का मेंटल ट्रांसफॉर्मेशन है, किसी का फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन है, पर्सनैलिटी ट्रांसफॉर्मेशन है, कम्युनिकेशन स्किल ट्रांसफॉर्मेशन है। लेकिन आज ना एक समाज में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है, और वो प्रॉब्लम क्या है कि लोग चीज़ों को देखते हैं, उनको लगता है यार ये सब कुछ बहुत अच्छा हो रहा है, पर ऐसा मेरे साथ नहीं हो रहा है। क्योंकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के युग में जब लोग Instagram देखते हैं, यूट्यूब देखते हैं, फेसबुक देखते हैं, और वहाँ पर लोगों की एक फैब्रिकेटेड लाइफ देखते हैं कि भाई ऐसा तो नहीं कि पूरा परिवार हर समय खुश रहता है, यार हमारे घर में तो लड़ाई भी होती है, ऐसा तो नहीं है ये बंदा हर समय फाइव स्टार होटल्स में घूमता रहता है, यार हम तो अपने रिलेटिव्स के यहाँ भी जाते हैं। तो कहीं ना कहीं स्ट्रेस पैदा हो जाता है। अब ये स्ट्रेस क्या है, इसको कैसे मैनेज करना चाहिए और इसकी वजह से क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, इस पर थोड़ा सा हम आपसे ज़रूर जानना चाहते हैं, क्योंकि हेल्थ से संबंधित बहुत सारे टॉपिक्स मेरी वाइफ भी आपके देखती हैं।
<laughs> अरे थैंक यू सो much.
अभी तो आपका एक रिसेंट वीडियो है, इक्कीस दिन अगर शुगर ना खाएं तो उसका इम्पैक्ट देखिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, जी जी।
Please sir, over to you.
देखो, आज जो सबसे बड़ी चीज़ जो मुझे लगता है कि जो चीज़ हमारी सोसाइटी को डिसरप्ट कर रही है वो ये स्ट्रेस ही है। क्योंकि चाहे किसी भी तरह का मेंटल डिसऑर्डर हो, चाहे किसी भी तरह की डिजीज़ हो, चाहे हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी जो भी कुछ कर रहे हैं, या इवन हम सक्सेसफुल हो रहे हैं या अनसक्सेसफुल हो रहे हैं, इसके पीछे भी हमारे स्ट्रेस का बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है।
जी।
अब असल में क्या है, जैसे मैं अक्सर जब कॉर्पोरेट ट्रेनिंग्स होती है ना तो बहुत से एम्प्लॉयज़ वहाँ पे मिलते हैं, तो मैं लोगों को एक बात बोलता हूँ, एक हम मुझे मुझे क्योंकि मुझे ना एग्जाम्पल देने का बड़ा शौक है, तो मैं उसके साथ ज़रूर रिलेट करना चाहूँगा। तो एक एम्प्लॉय मेरे पास आया, वो बोला जी मैंने काम भी बहुत बढ़िया किया, मेरा सब कुछ मैंने बहुत बढ़िया किया, लेकिन प्रमोशन नहीं हुआ, मेरी सैलरी नहीं बढ़ी, मैं सब लाइफ में भी बहुत बढ़िया करता हूँ, मैं तो ये भी बहुत बढ़िया करता हूँ।
जी,
मैंने कहा यार जो चीज़ को आप कमाई मान रहे हो, जिस पे गांधी जी की फोटो है, उसके अलावा जिंदगी में जो पचास चीजें बढ़िया चल रही हैं ये भी तो कमाई है।
बिल्कुल ठीक बात है।
आपकी सेहत बढ़िया है, मैं कहा ये कमाई नहीं है क्या?
जी।
रोज रात को सोते हुए एक लाख पैंतालीस हजार नौ सौ दो लोगों का हैप्पी बर्थडे हो जाता है। हम उठ गए, हम उठे, कमाई नहीं है क्या?
<laughs> एक बार दोबारा बोले सर।
एक लाख पैंतालीस हजार नौ सौ दो लोगों का एवरेजली हैप्पी बर्थडे हो जाता है सोते सोते।
अच्छा अच्छा, हैप्पी बर्थडे से आपका मतलब स्वर्ग सिधार जाते हैं।
हम सुबह मतलब मतलब सीधा ही
भाई कहेंगे तो ये ना कि स्वर्ग सिधार जाते हैं।
चलो बात खुशी की करनी चाहिए।
<laughs>
मतलब कि कहने का मतलब यह है कि अगर हम सुबह उठ पाए तो ये क्या बड़ा रिवॉर्ड नहीं है?
बिल्कुल ठीक बात है।
तो हम जो भी कर रहे हैं हम उसके बदले में कहीं ना कहीं जो रिवॉर्ड है वो मॉनेटरी टर्म्स में ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा दुनिया में अगर हम खुश हैं, हम कंटेंटमेंट से भरे हुए हैं, हमारे अंदर पीस है, एक सेटिस्फैक्शन है, हमारे आसपास के चार लोग खुश हैं, दस लोग मिलते हैं तो मुंह पर खुशी स्माइल आ जाती है, ये भी बहुत बड़ी कमाई है।
जी। जी। बिल्कुल।
तो जो भी हम लाइफ में इनपुट डाल रहे हैं सिर्फ इसलिए मत डालें कि हमको कुछ you know financial gain मिलेगा।
financial benefit हो उसका।
हाँ, ये बात जरूरी है कि money is not everything but you need money for everything. मतलब पैसे से हम 99% चीजों को सॉल्व जरूर कर सकते हैं, लेकिन वो भी वही कर सकता है जिसके माइंड में संतुष्टि है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी।
मैं अक्सर एक बात बोलता हूँ कि मनी इज अ मैग्नीफायर।
जी।
कई लोगों को मिलते हैं ना तो वो बोलते हैं, मैं पूछा कि आपने बड़ा अच्छा इनकम आ रही है तो क्या आपने अब इन्वेस्टमेंट शुरू कर दिया?
हम्म।
कहते नहीं सर अभी नहीं, अभी तो एक लाख आ रहा है, अभी जब दस होंगे ना तब कर देंगे।
तब मैं इन्वेस्टमेंट शुरू करूंगा।
तो मैं कहता हूँ sir money is a magnifier. आप जो आज कर रहे हो ज्यादा पैसा आने पे वही करोगे बढ़ा के।
बिल्कुल।
जिसको आज इन्वेस्टमेंट की आदत है ज्यादा पैसे आएंगे आप डबल इन्वेस्टमेंट करोगे।
डबल इन्वेस्टमेंट करेंगे।
जिसको आज जुआ खेलने की आदत है ज्यादा पैसे आएंगे वो डबल जुआ खेलेगा।
ग्रेट।
जिसको आज ईएमआई की आदत है ज्यादा पैसा आएगा वो मोटी मोटी ईएमआई बांधेगा और फिर भी वो वही कहेगा कि भैया अभी नहीं।
तो ज़्यादा ई एम आई पे करेगा। अभी तो इतना इनकम है नहीं, क्योंकि जितना है वो मेंटेन हुआ हुआ है। इसीलिए कहते हैं the way you do one thing the way you do all. ये बात ना मैं एक एग्जाम्पल ग्रुप से भी कई बार कह रहा था कि यार ये कैसे पता लगेगा sir, the way you do one thing the way you do all.
Actually so true.
आप एक चीज़ ऐसे करते हैं, हर चीज़ वैसे करते हैं। मैंने कहा जो सीरियल किलर होते हैं ना, उनके बारे में अगर आप एक चीज़ नोटिस करें तो पुलिस वाले कैसे पहचान जाते हैं कि महाराष्ट्र में जो मर्डर हुआ, बिहार में वो मर्डर हुआ, राजस्थान में वो मर्डर हुआ, दिल्ली में वो मर्डर हुआ, वो एक ही आदमी है, उसका पैटर्न सेम है।
पैटर्न सेम था।
तो लाइफ के भी कुछ पैटर्न होते हैं।
हम्म
तो प्रॉब्लम ये है कि सर स्ट्रेस के बारे में तो आपने बताया, पर स्ट्रेस ना आए या स्ट्रेस अगर हो जाए तो उसका सॉल्यूशन क्या है, ये एक बड़ा प्रश्न है।
हम्म बहुत बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपने पूछा है और मैं इसका ना एक बिल्कुल प्रैक्टिकल चीज़ आपको बताना चाहूँगा। बहुत से लोग ना इस चीज़ पे लगे हुए हैं कि स्ट्रेस ना आए, वो पॉसिबल नहीं है। मतलब उसके लिए आप सब छोड़ छाड़ के अगर हिमालय पे चले जाओ तो वो तभी मुमकिन है कि अगर हमारे कनेक्शंस ही टूट जाएं।
जी।
लेकिन रोजमर्रा की जिंदगी में हमारे तो यहाँ एड्स भी ऐसी बनाई जाती हैं, उसकी साड़ी मेरी साड़ी से सफेद कैसे, इस बात पे भी स्ट्रेस है।
<laughs> जी।
फेसबुक की पोस्ट पे लाइक नहीं आया, इस बात पे भी स्ट्रेस है। तो स्ट्रेस तो हर मूवमेंट पे है, लेकिन किसी के लिए वो स्ट्रेस है, किसी के लिए वो बहुत मजे की चीज है और किसी के लिए तो वो बहुत ही ज्यादा अपॉर्चुनिटी है एक्चुअल में।
जी। एक किसी के लिए अपॉर्चुनिटी है।
तो बेसिकली ऐसा नहीं हो सकता कि स्ट्रेस ना आए, हम स्ट्रेस को कैसे कॉप अप कर सकते हैं ये सबसे बड़ी चीज है।
जी।
और उसमें सबसे बड़ा रोल जो चीज प्ले करती है वो है कि आपका सेल्फ से कितना कनेक्शन है।
जी।
जितना हम खुद से दूर हैं उतना ज्यादा हम चीजों को सही से देख नहीं पाएंगे। जितना हम खुद से ज्यादा कनेक्टेड हैं, इसीलिए बोला जाता है कि जो स्पिरिचुअलिटी है ये वे ऑफ लाइफ है, कि हमको कहीं ना कहीं अगर अपने साथ कनेक्टिविटी हो गई, अपने साथ अपने अंदर उतरना आ गया, अपने से बात हो गई।
जी।
एक शायर का एक शेर है, अक्सर बोलता हूँ, बहुत अच्छा याद आता है, वो कहता है कि मैं खुद ही हूं अपने आप के पीछे पड़ा हुआ, मेरा शुमार भी तो मेरे दुश्मनों में है।
जी, वाह क्या बात।
कौन डिसरप्ट कर रहा है मुझे बताओ? एक इंसान को कोई बात बोलता है, अब एक एग्जाम्पल फिर से एक याद आया, तो अगर कोई इंसान किसी को बोलता है कि चल गरीब, वो फट से उसको दिमाग पे ले लेगा, लड़ाई करने लगेगा।
यस,
अगर यही सोचो किसी बहुत बड़े अंबानी अडानी को बोले, वो कहेगा भैया निकलना अपना काम कर, कहाँ क्या कुछ, वो वो कोई इसको सीरियसली लेगा?
बिल्कुल ठीक बात है।
कौन सीरियसली लेगा जो उस चीज को अपने दिमाग में लेकर के घूम रहा है कि कहीं मैं इस चीज की कमी तो नहीं दिखा रहा लोगों को, कहीं मेरे अंदर कोई लैक तो नहीं है। तो कहीं ना कहीं वो जो हमारा मेंटल बर्डन है वो हमारा स्ट्रेस बन के सामने आता है, वो जो कंपैरिजन है वो स्ट्रेस बन के सामने आता है, और उसको हम सही से कॉप अप नहीं कर पा रहे हैं, तो स्ट्रेस बढ़ता जा रहा है, बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। और कहीं ना कहीं धीरे धीरे ये हमारी जो आज इतनी जल्दी जो डिजीजेस हो रही हैं लोगों को, लोग परेशान हो रहे हैं तरह तरह की प्रॉब्लम से, वो कहीं ना कहीं क्रिएट कर रहा है।
जी। स्वामी विवेकानंद जी और जितने भी हमारे महान प्रेरक हुए हैं उनमें से गौतम बुद्ध थे। तो गौतम बुद्ध के बारे में भी एक स्टेटमेंट बहुत फेमस है कि एक व्यक्ति आया, देखिए आप कितने भी बेहतर हों, हर व्यक्ति आपको पसंद करेगा ऐसा संभव नहीं है।
नहीं है,
गौतम बुद्ध को एक व्यक्ति ने गौतम बुद्ध जी को देखा और वो उनको हेट करने लगा, उनको मतलब नफरत करता था कि क्या यार ये साधु की तरह बैठा रहता है, क्या प्रवचन करता रहता है। वो व्यक्ति आया, गौतम बुद्ध जी अपनी साधना में बैठे हुए थे, उल्टा सीधा बोलने लगा, गालियाँ देने लगा, यहाँ तक कि उसने उनके ऊपर थूक भी दिया।
थूक दिया
तो विवेका मतलब गौतम बुद्ध जी ने बड़े ध्यान से उसको देखा, आंखें खोली, मुस्कुराए, साफ किया।
गौतम
तो उस व्यक्ति को लगा कि मैंने आपके साथ इतना अभद्र व्यापार व्यवहार किया और आपको इतना उल्टा सीधा भी कहा, उसके बाद भी आपने उसके प्रति कोई गुस्सा जाहिर नहीं किया। तो उसने कहा, गौतम बुद्ध जी ने कहा कि भाई आपने मुझे कोई चीज़ दी और वो अगर मैंने नहीं ली तो वो किसके पास रहेगी?
हम्म,
व्यक्ति बोला मेरे ही पास रहेगी। तो उन्होंने कहा आपने जो भी अपशब्द मुझे दिए वो मैंने लिए ही नहीं, है ना।
सही, बहुत बढ़िया, क्या बात।
तो अब स्ट्रेस को लेकर लोगों के साथ प्रॉब्लम ही ये है कि अगर कोई कुछ कहता है, सपोज किसी ने कोई नेगेटिव नेगेटिव कमेंट कर दिया उसके फेसबुक लाइक पर या फेसबुक पेज पर, तो उसको कहीं ना कहीं स्ट्रेस हो जाता है कि यार ये तो नेगेटिव बातें आ रही हैं, लोग उल्टा सीधा बोल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो लोग आपको पसंद भी करेंगे और नापसंद भी करेंगे।
हम्म।
लेकिन इस बात से ओवरकम करना, अपने माइंड को कैसे तैयार करें कि भाई उनको ये स्ट्रेस महसूस ही ना हो कि ऐसा कुछ मेरे ऊपर हो रहा है या मैं स्ट्रेस में आ चुका हूँ तो उसका सोल्यूशन क्या है।
देखिए, इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो अभी भी मैंने आपको बोली ना कि गौतम बुद्ध का यहाँ पे बात चली तो गौतम बुद्ध का ही एक एग्जाम्पल लेना चाहूँगा। कहते हैं जब गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ तो उनके सबसे पहले शब्द पता है क्या थे? उनके सबसे पाली में उन्होंने बोला कि गहा करा का दित्तोसी पुनः गहम न कहासी। गहा करा का दित्तोसी का मतलब घर बनाने वाला देख लिया, O house builder you have seen, पुनः गहम न कहासी, अब दोबारा आवागमन नहीं होगा क्योंकि मैंने देख लिया कि कौन है। तो यही जितनी हमारी खुद से दूरी है हमारी जितनी दूरी खुद से बढ़ती जाएगी, हमारा सेल्फ से कनेक्शन जितना टूटता जाएगा, उतना हम स्ट्रेस के चंगुल में फंसते जाएंगे।
जी। जी।
जितना हमारा सेल्फ से कनेक्ट, हम अपने आप को जानेंगे कि मैं कौन हूं, क्या जो आज मैं हूं पंद्रह साल पहले भी ऐसे था, क्या चालीस साल बाद भी मैं ऐसे रहने वाला हूं? नहीं, सब कुछ बदलता रहेगा। दुनिया में सबसे बड़ा नियम जो है वो परिवर्तन का नियम है।
जी।
The only one thing which is constant is change. वो हमेशा बदलता रहेगा। तो क्या जो सब कुछ बदल रहा है इसके हिसाब से मैं भी बदल रहा हूं? क्या मैं अपने आप को मॉडिफाई कर रहा हूं? हम अक्सर स्ट्रेस में जो आते हैं ना, उसका सबसे बड़ा कारण पता है क्या है? हमने देखा कि amit maheshwari जी ने बहुत बढ़िया गाड़ी ले ली, उन्होंने बहुत बढ़िया सूट डाल लिया, ऑफिस बना लिया, सेटअप लगा लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, ये मोबाइल बड़े बढ़िया बढ़िया तीन तीन आंखों वाले मोबाइल हैं, लेकिन ये नहीं देखा कि उन्होंने काम क्या किया है।
जी।
तो हमारा जो कंपैरिजन है स्ट्रेस आने का कारण, वो लोगों के आउटकम से है, उनकी जर्नी से नहीं है।
हम्म, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इसी वजह से लोग कई बार दूसरों की सक्सेस को देखकर डिप्रेस हो जाते हैं।
डिप्रेस हो जाते हैं। हमारी कंपैरिजन, हम ये देख रहे हैं कि शाहरुख खान बहुत बड़ा स्टार बन गया, लेकिन हमने ये नहीं देखा कि वो तीन दिन वो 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 कहाँ पे स्टेशन के ऊपर सोया भी है, कौन इंसान चार चार दिन दस दस दिन उसने रोटी भी नहीं खाई है, किस इंसान को लाइफ में क्या स्ट्रगल है, क्योंकि वो दिखता नहीं है और दिखाता भी कोई नहीं है।
ठीक बात है।
मतलब जैसे हम अक्सर एक बात बोलते हैं, मजाक में बोलता हूँ कि जब दो लोग लड़का लड़की मिलते हैं तो वो वो भी एक किस्म का सेल्स ही है, क्योंकि दोनों अपने आप को बेटर रिप्रेजेंट करना चाहते हैं।
जी।
वो भी गुच्ची का परफ्यूम लगा के आया, वो भी शनैल का लगा के आई है, लेकिन उनमें से कोई भी नहीं बताएगा कि ये मैं मूली के पराठे भी खाता हूँ। और
<laughs> ठीक बात है।
क्यों? क्योंकि हम अपना बेस्ट दिखाना चाहते हैं। तो इंटरनेट पे जो भी कुछ दिख रहा है वो बेस्ट दिख रहा है, हम उसके पीछे की स्टोरी को, उसके मर्म को, उसकी जर्नी को नहीं समझ पाते।
जी।
लेकिन असली मजा जब इंसान थोड़ा सा you know चीजों को डिस्टेंस से देखता है ना, तो उसको समझ में आता है कि असली मजा जिंदगी के उस जर्नी के प्रोसेस में है, मंजिल पर नहीं है।
जी। ओके।
मंजिल पर पहुंचना एक आध मिनट के लिए आएगा, जर्नी तो पूरी जिंदगी चलनी है।
जी।
आपकी साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ साल की पूरी जिंदगी एक जर्नी है, और उसमें जो हम कर रहे हैं अगर हमने उससे कनेक्ट नहीं किया, मान लो मैंने कोई काम किया और मैं चाहता हूं कि मैं ये करके मैं भी दो करोड़, पांच करोड़, बीस करोड़, पचास करोड़ कमा लूं, ठीक है, आ गए, अब क्या? और उसको कमाने के चक्कर में मैं अक्सर एक बात बोलता हूं कि लोग अपना बुढ़ापा खरीदने के लिए जवानी बेच देते हैं।
जी। एक बार दोबारा बोलें सर, क्योंकि बहुत सारे लोग ना इस बात को ध्यान से नोट करना चाहेंगे कि अपना
क्यों? कि कि लोग अपना बुढ़ापा खरीदने के लिए पूरी जवानी बेच देते हैं। <laughs> खरीदा क्या?
बुढ़ापा
और अगर हमने अपनी जिंदगी में अपने काम को करते हुए उससे मोहब्बत नहीं की, मजा नहीं, ओ हो हो।
एंजॉय करते हुए।
मैं अक्सर एक एग्जांपल देता हूं कि जी आप आप उनको देखो, Leonardo DiCaprio, Leonardo da Vinci, sorry Leonardo da Vinci को, पैब्लो पिकासो को, आप उनको देखो तो ऐसा कहा जाता है कि वो स्कल्पचरिस्ट थे, स्कल्पचर बनाते थे, मूर्तियां बनाते थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
अड़तालीस अड़तालीस घंटे तक खड़े रह करके वो मूर्ति बनाते रहते थे। उनके पैर की जो स्किन थी वो जूते से चिपक जाती थी, वो फिर भी बनाते रहते थे। और जब उनको टोका जाता था वो कहते हैं पांच मिनट हो गए क्या।
हम्म, हम्म, हम्म।
समय का बोध खत्म हो जाता है जब आप अपने काम से मोहब्बत करते हैं। तो लोग देख रहे हैं कि मुझे आउटकम क्या मिले, उस आउटकम को लेने के लिए उनकी मोहब्बत आउटकम बेस्ड हो जाती है जो 6, 10, 15, 20, 25 साल बाद आएगा।
जी।
लेकिन उस 25 साल की जर्नी से अगर मोहब्बत कर ली, ओहो, मैं कहता हूं कि जी फिर आउटकम आए ना आए किसको फर्क पड़ता है, जब आपकी जर्नी से मोहब्बत हो गई।
ठीक बात।
और जिस इंसान ने अपने काम से प्यार कर लिया, उससे मोहब्बत कर ली, तो आउटकम जब आता है ना वो इतना खूबसूरत आता है, क्योंकि वो खाली पैसा नहीं लेके आता, वो नाम, इज्जत, दौलत, शोहरत, कामयाबी, रुतबा, मेंटल पीस, सेटिस्फैक्शन, कोई बर्डन नहीं, रिलैक्सेशन, चेहरे पे चमक, लबों पे खुशी, सब फ्री में लेके आता है।
जी। जी। ग्रेट। देखिए कई बार क्या होता है, आगे बढ़ने की चाहत में ना लोग बहुत चीज़ों को सेक्रीफाइस कर देते हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ है उनकी हेल्थ। मैंने देखा है कि कामयाबी के चक्कर में ना लोग अपना डाइट ठीक से नहीं ले रहे हैं, अपना रिलैक्सेशन ठीक से नहीं कर रहे हैं, सो ठीक से नहीं रहे हैं, स्ट्रेसफुल रह रहे हैं, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं वो हेल्थ से कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। और मैं ऐसा मानता हूँ कि अगर आप हेल्दी नहीं हैं तो दुनिया की बेहतर से बेहतर चीज़ भी आपके लिए व्यर्थ है। मान लीजिए अगर किसी व्यक्ति के पेट में थोड़ा सा दर्द है और दुनिया की बेहतरीन मिठाई आपके सामने रखी है, तब भी आप उसको खा नहीं सकते।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक।
तो हेल्थ को लेकर लोगों को क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, कैसे उसे मेंटेन करना चाहिए, क्योंकि आपका विशेष, जो आपके विशेष वीडियोस रहते हैं इस विषय पर रहते हैं। आपका एक अभी रिसेंट वीडियो भी था चीनी को लेकर कि इक्कीस दिन अगर चीनी छोड़ें तो आपके शरीर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो हेल्थ के बारे में थोड़ा सा बताएं कि सर हेल्थ में अपने आप को फिजिकली एंड मेंटली कैसे ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है।
देखिए, ऐसा कहा जाता है, हमारे एंसेस्टर्स ने, हमारे पूर्वजों ने हमें बताया कि सबसे बड़ा सुख निरोगी काया।
जी।
तो अगर हम ये बात बोलें कि हमको अपने करियर पे, अपने पैसे पे, अपने फाइनेंसेस पे फोकस नहीं करना, वो भी गलत है। अगर हम बोलें कि हमको हेल्थ पे ही फोकस करना है, तो एक ऐसा बैलेंस, क्योंकि गाड़ी के चारों टायर अगर बराबर चलेंगे तो ही गाड़ी चलेगी।
तभी गाड़ी बेहतर चलेगी।
एक भी टायर का अलाइनमेंट अगर खराब हो जाता है ना, तो आप देखोगे वो उसको वो टायर खत्म हो जाता है जी, एक दिन वो फटने के कगार पे पहुंच जाता है।
घिसना शुरू कर देगा टायर।
तो इसका मतलब है कि ये सब कुछ बैलेंस करके चलना है, और इस बैलेंस करके चलने में जो सबसे बड़ा स्टीयरिंग है वो आपके माइंड के हाथ में है।
जी।
आपका एक टायर है सोशल, एक टायर है आपकी हेल्थ, एक टायर है आपका करियर, एक टायर है आपका फाइनेंस।
फाइनेंशियल। जी।
तो इन सबको बैलेंस किसने करना है? हमारे माइंड ने।
माइंड में।
माइंड कहां से उसको बैलेंस करने की कैपेसिटी और कैपेबिलिटी लाएगा? जब आप माइंड से कनेक्शन अपना स्ट्रांग करोगे। वो कनेक्शन कहां से स्ट्रांग होगा? जब आप सेल्फ के साथ कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश करोगे। यानी आपने थोड़ा सा मेडिटेट किया, थोड़ा अपने ऊपर ध्यान दिया, मेंटल रिलैक्सेशन आया। जब हम साइलेंस के मोड में थोड़ा सा भी दिन में 10, 15, 20 मिनट का समय निकालते हैं ना, आपने देखा होगा कि कई बार ऐसा होता है सर, हमारे साथ ना कोई हमारी चाबी खो गई, चश्मा खो गया, पता नहीं कोई कोई चीज रख के हम भूल, और दो दो घंटे हम उसको ढूंढते रहते हैं, कहाँ गई चाबी।
जी। हम्म। हम्म।
पहले होता था, अब तो खैर कई चीजें हैं जिनके साथ टैग्स, एयर टैग्स लग गया, किसी के साथ मिल ही नहीं रही है चीज, दो घंटे तक ढूंढ रहे हैं।
जी।
फिर उसके बाद हम कहीं आराम से आके बैठे,
फिर फट से याद आ गई, एकदम से रिकॉल कर गया माइंड।
लोग कह रहे हैं जितना भागेंगे उतना सॉल्यूशन मिलेगा। अरे जितना रिलैक्स हो जाओगे उतना ज्यादा सॉल्यूशन मिलेगा।
कई बार ऐसे भी होता है, आप कोई चीज़ याद कर रहे हैं कि यार वो कौन था, क्या नाम था, नाम था है हमारी मेमोरी में, शक्ल भी याद है, सब कुछ याद है, याद करते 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 उस टाइम नहीं आया, फिर अचानक किसी बात हुई, कोई बात हुई, उस पर नाम याद आ गया, अरे मैं इनकी बात कर रहा था, ये नाम था।
इनकी बात रिलैक्स हो जाता है माइंड, क्योंकि जैसे ही माइंड रिलैक्स हुआ तो आपका एक डिस्टेंस क्रिएट हुआ उस चीज से।
जी।
तब तक आप देखो हमारे माइंड में सर इतनी बकबक चलती है, इतनी बकबक, इतने विचार, इतना सब कुछ, उसके बीच में हम कहां से ढूंढेंगे कि वो इतनी सी चीज कहां गई।
हम्म।
इनफैक्ट कई लोग, जब मैं हमारे वर्कशॉप्स होते हैं तो मैं लोगों को जब आधे पौने घंटे की जब वो मेडिटेशन और विजुअलाइजेशंस करवाता हूँ, उसके बाद कई लोगों के बाकायदा हमारे पास फोन आते हैं कि सर ये सिर्फ चार दिन हुए, तीन दिन हुए, पांच दिन हुए करते करते, और सर पता नहीं कहाँ से आइडियाज आ रहे हैं। और मैं असल में जितने आपके व्यूअर्स देख रहे हैं ना, ये सब लोग रिलेट करेंगे। मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि कभी ना कभी हर एक इंसान के साथ ऐसा होता है कि वो कहता है, जब किसी दूसरे को हम एग्जीक्यूट करता हुआ देखते हैं, यार ये आइडिया तो मेरे भी दिमाग में आया था, ये तो पहले मैंने सोचा था।
जी। हम्म।
मैं यूट्यूबर से बहुत मिलता हूं तो सर ये वीडियो का टाइटल पहले मेरे दिमाग में आया था, वो कैसे बना गया? मैंने कहा अरे भैया तुम्हारा दिमाग उसका दिमाग थोड़ा अलग थोड़ी है।
<laughs> बिल्कुल।
वो फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन यूनिवर्स में थी,
वो जो रिलीज हम कर रहे हैं वो यूनिवर्स में है, जिसको कैच कर लेगा उसको इंप्लीमेंट करेगा, जो कैच नहीं करेगा वो किसी और के पास चला जाएगा।
और कैच कौन करेगा? जो पहले से खाली है।
बिल्कुल।
एक अलमारी पूरी भरी पड़ी है, उसमें नई चीज तब आएगी जब आप उसमें लॉ ऑफ वैक्यूम को जगा दो।
जब कोई पुरानी चीज निकाली जाएगी।
तो माइंड को जितना हम रिलैक्स करेंगे उतना ज्यादा हम स्ट्रेस से कॉप अप कर पाएंगे, उतना ज्यादा हम अपने प्रोफेशनल लाइफ में, लोग कहते हैं कि नहीं जी इसके लिए तो ब्रेनस्टॉर्मिंग की जरूरत है, हाँ है, लेकिन वो ब्रेनस्टॉर्मिंग की क्वालिटी भी आपकी तब निकल के आएगी जब आपका माइंड रिलैक्स होगा।
ग्रेट।
इसीलिए हमारे पूर्वजों ने कहा जी खाली पेट भजन नहीं होता, पहले ना होए गोपाला।
हम्म, खाली पेट भजन ना होए गोपाला, ये तो आपने सुना ही है।
तो सबसे पहले पेट भरेगा तो आपके दिमाग में चार चीजें और भी आएंगी कि ये भी करना है, ये भी करना है। तो ऐसे ही जैसे ही माइंड रिलैक्स हुआ वो दस और चीजों को फाइंड आउट करके जिंदगी में लेकर के आए।
आपका एक वीडियो देख रहा था सर मैं, उसमें आपने बताया था कि भाई स्ट्रेस की वजह से ना कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो जनरली बीमारी में काउंट नहीं होती, लेकिन स्ट्रेस की वजह से हो गई है।
हम्म
कई बार मान लीजिए किसी को लंग डिजीज हो गया, किसी को किडनी डिजीज हो गया, किसी को लीवर से रिलेटेड कोई डिजीज हो गया, ये कहते हैं कोई ना कोई खाने में खराबी होगी या कुछ गलत, मतलब एटमोसफेयर ठीक नहीं होगा।
हम्म
लेकिन आपने एक बार कहा था कि माइंड से रिलेटेड भी होता है, ये क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा बताएं कि भाई हमारे सोचने से हमारी कौन सी बीमारी पैदा हो जाती है
देखिए सर, हमें जो भी कुछ, हाँ जरूर जरूर जरूर, हमें जो भी कुछ लाइफ में चैलेंज आ रहा है ना, वो तीन ही कारणों से आ रहा है।
और उसका सॉल्यूशन भी क्या है, साथ में ये भी बताइएगा।
एक तो हमारा प्रारब्ध कि हम करके क्या आए थे और उसका हमको रिटर्न में अब क्या मिलने वाला है।
जी। जी।
दूसरा हमारा इंटेक, खाना। अब खाना लोगों को लगता है कि सिर्फ मुंह से ही है, यहां से भी खाना है, हमारे आसपास डेटा कंज्यूम कर रहे हैं,
जी, कि किस तरह का डेटा आप कंज्यूम कर रहे हैं, कौन से वीडियोस देख रहे हैं, क्या आर्टिकल पढ़ रहे हैं, क्या न्यूज़ देख रहे हैं।
किन से मिल रहे हो, किन के साथ बैठे हो, किन के वाइब्रेशनल एटमॉस्फेयर में हो।
<laughs> जी। जी।
और तीसरी सबसे बड़ी बात कि हम अपने माइंड में क्या चीज फीड, क्या हमारा, और आपने बड़ा अच्छा ये सवाल पूछा कि जो डिजीजेज हो रही हैं, आपने कहा कि ये जितनी भी डिजीजेज हैं आज हम इसको लगभग लगभग प्रूव करने की कगार पे हैं कि जितनी डिजीजेस हैं वो लगभग लगभग सभी, पहले तो आज से दस साल पहले ये था कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट, अब ये कि लगभग लगभग सभी डिजीजेस साइकोसोमैटिक हैं।
जी। दोबारा बताएं सर, क्या होता है साइकोसोमेटिक?
साइको साइकी का मतलब हमारा अपना दिमाग, हमारा अपना दिमाग ही उन डिजीजेस को क्रिएट कर रहा है।
जी। ओके।
मैंने मैं जब मेरा अपना हेल्थ का ट्रांसफॉर्मेशन शुरू हुआ तो मैं अपने लाइफ के एक ऐसे बहुत बुरे दौर से गुजरा, हर एक कोई गुजरता है, मतलब आप भी जरूर, I am sure, जो इंसान लाइफ में कुछ कर रहा है अच्छा वो उस दौर से गुजरेगा ही गुजरेगा।
जी। sir life में तो टर्निंग पॉइंट आते ही हैं।
तो जब मैं उस दौर से गुजरा, बहुत स्ट्रेस, डिप्रेशन, टेंशन, और मैं भी लाइफ में एक ऐसा फेज आ गया कि बड़ा दिक्कत वाला काम, कुछ डिजीजेस डेवलप होनी शुरू हुई, बॉडी में चेंजेस होने शुरू हुए, माइंड के लेवल पर चेंजेस होने शुरू हुए। और अगर को अब मैं आपको उस टाइम की अपनी फोटो दिखाऊं तो आप कहोगे कोई साठ पैंसठ साल का व्यक्ति है। मतलब मैं लिटरली बता रहा हूं कि अगर मतलब इंसान भी बीस साल बूढ़ा लगने लगता है अगर।
जी। मैं मैं इस बात को तो अच्छे से समझ सकता हूँ सर, क्योंकि आज से सात छः सात साल पहले अगर आप मेरा बॉडी स्ट्रक्चर देखें, मेरे फोटोग्राफ्स देखें, वीडियोस देखें, तो वो मेरे पिताजी के इक्वलेंट हैं।
हाँ,
I got transform from 96 kg weight size, 47 inches of waist size to six pack abs and 28 inches of waist size.
क्या बात है, आपका तो ट्रांसफॉर्मेशन खैर जग जाहिर है, इतना भयंकर रूप से आपने जो और सिर्फ ट्रांसफॉर्मेशन नहीं, मतलब उसका जो रिटेंशन है, उसको जो मेंटेन करना है, वो भी काबिले तारीफ है।
तो <laughs>
मतलब इसके लिए तो एक इंटरव्यू आपका भी बनता है <laughs> कि भैया ये ट्रांसफॉर्मेशन दुनिया तक पहुंचाओ, खाली इसको अपने पास रखकर मत बैठो। इसके लिए बहुत भयंकर शानदार इंटरव्यू बनता है amit maheshwari जी का। तो ये देखो, ये वीडियो वीडियो में चीजें निकल आती हैं, तो बड़ी जल्दी वो वाला आपको एक ट्रांसफॉर्मेशन हमारे व्यूअर्स को भी बताना पड़ेगा।
जी करेंगे सर, करेंगे, बिल्कुल करेंगे, श्योर सर।
ठीक है जी, जरूर।
जी
तो हम लोग क्या बात कर रहे थे कि कैसे ये डिजीजेस जो है साइकोसोमैटिक डिजीजेस हो जाती है, यानी हमारा माइंड ही क्रिएट कर रहा है।
जी।
तो अगर आप ध्यान, बहुत ध्यान से देखेंगे ना, एक जब मेरे को ये हेल्थ चैलेंजेस आए तो मुझे पता चला कि यार ये सभी हेल्थ चैलेंजेस तो हैं माइंड के कारण आ रहे हैं। मैंने एक बुक पढ़ी, उस बुक का नाम था anatomy of an illness by Norman Cousins.
Okay.
मैं अक्सर उसका एग्जाम्पल भी लोगों को कोट करता हूँ। नॉर्मन कजन को क्या हुआ, उसको ना एक बहुत भयंकर बीमारी हो गई।
हम्म।
डॉक्टर ने उसको बोला कि जी तुमको ऐसे ऐसे और तीस छत्तीस पेन किलर्स एक टाइम पर, मतलब इतनी पेन, कैंसर से भी ज्यादा पेन उस बंदे को हो रहा है।
हम्म।
और डॉक्टर ने बोला तुम्हारा तो बस निकाल लो कैसे भी करके। उसने डॉक्टर के पास जाके पूछा, बड़ा ध्यान देने वाली बात है, उसने पूछा कि जी मैंने कभी ये, मैंने मतलब वो थर्टी सिक्सटी नाइन्टी नहीं बनाया, मैंने वो ऐसा ऐसा नहीं किया, कुछ नहीं किया मैंने, मेरा ये बनी कैसे मेरे साथ?
हम्म। हाँ, मैंने ड्रिंक नहीं किया, मैंने टबैको नहीं लिया, कुछ भी। जी। हम्म।
वो कहते हैं कि ये इस सब की वजह से बीमारी नहीं हो रही है, मतलब इसका ये मतलब नहीं है कि ये लेना चाहिए, मतलब सिर्फ इसी की वजह से नहीं हो रही है, इससे भी बड़ा कल्प्रेट है आपका माइंड।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
उन्होंने उससे पूछा नॉर्मन कजन से, क्या आपके माइंड में कोई नेगेटिव थॉट्स चलते रहते हैं? उसने दो मिनट लगाए, उसने कहा मेरे पास ना अनवर्दीनेस की फीलिंग पड़ी हुई है, बचपन में मेरे साथ बहुत बुरा गलत व्यवहार हुआ है, ऐसे ऐसे करके चाइल्ड अब्यूज हुआ है, ये मोलेस्टेशन की फीलिंग्स पड़ी हुई हैं, ये ये चीजें दिमाग पे रखी हैं जिनको मैं लगातार सोचता रहता हूं। उसने कहा ये तेरे सारे नेगेटिव इमोशंस ने तुझे आज ये चीज दी है। आप कह रहे हो कहां से निकल के आ रही है बीमारी?
ओके।
अरे माइंड में लुइस हे ने बकायदा अपनी बुक में एक एक इमोशन से रिलेवेंट बीमारी लिखी हुई है। उसने कहा बहुत से लोग आज आपके व्यूअर्स देखेंगे ना, रिलेट कर पाएंगे, 90% लोग जिनको कमर में दर्द है, पीठ में दर्द है, कंधे में दर्द है, कहीं पे भी दर्द है, डॉक्टर के पास जा रहे हैं, दवाई खा रहे हैं, आराम नहीं आ रहा।
जी।
पता है क्यों? क्योंकि वो इमोशन से पैदा हुई हुई डिजीज है।
हम्म।
जिस इंसान के ऊपर एकदम से परिवार की जिम्मेवारी आ गई, घर का बोझ आ गया, जो एकदम से दब गया, वो कंधे में दर्द डेवलप कर लेगा, जिंदगी में कभी ठीक नहीं कर पाएगा।
जी।
वो ठीक तभी होगा जब वो माइंड से वो प्रेशर रिलीज करेगा कि अब मेरा
हम्म। मैं अब इस बात को ना इस, इस तरह से कोरिलेट कर पा रहा हूँ। बॉडी वेट मेरा बहुत ज़्यादा हो गया था, तो एक दिन मेरी बॉडी में पेन हुआ तो मैं डॉक्टर के पास गया, तो उन्होंने कहा भाई अब आपको बीपी शुगर ये सारा चेक कराना है।
हाँ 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 हाँ।
मैंने कहा भाई क्यों? सपोज किसी को लाइफ में एक बार बोल दे कोई बीपी शुगर चेक होगा जी। मैंने कहा जी क्यों होगा चेक? ना तो मुझे बीमारी ना मुझे कोई ऐसी कोई आशंका। कह रहे नहीं अब आप फोर्टी के नियर अबाउट आ गए हैं और जिस हिसाब से आपका बॉडी का डील डॉल है ये होने की संभावना है।
हाँ।
तो मुझे ऐसा फील होने लगा कि मुझे हो रहा है वो दर्द। धीरे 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 मैंने कहा सर डॉक्टर साहब मैं ना कंप्यूटर पे काम करता हूँ, मेरा कंधे में बहुत दर्द है। तो उन्होंने चेक किया, उन्होंने कहा ये तो सर्वाइकल की निशानी है। मैंने कहा सर्वाइकल क्या होता है? कह रहे भाई एक इस तरह का पेन है जो आपकी गर्दन में रहेगा ही रहेगा। मैंने कहा नहीं ये तो मैं रहने नहीं दूंगा। कह रहे नहीं हटता नहीं, इसके लिए तो सिर्फ आपको एक्सरसाइज करनी पड़ेगी।
हम्म
तो बिलीव मी कि जब मैंने जिम ज्वाइन किया उसके विद इन फ्यू मंथ्स आज तक मुझे दोबारा पता नहीं चला कि सर्वाइकल का पेन कैसा होता है, क्योंकि वो सारा एकदम स्ट्रेस रिलीज हो गया।
हम्म कैसा होता है, हम्म
वर्कआउट के टाइम में खाली हमारी बॉडी बिल्डिंग नहीं हो रही है, वो सारा स्ट्रेस भी रिलीज हो रहा है।
हम्म
जो पूरे दिन हम ऑफिस का वर्कलोड का, क्लाइंट्स का, बायर सप्लायर सबका स्ट्रेस ले रहे हैं, वो सारा रिलीज होता है जब हम वर्कआउट करते हैं।
एक्चुअली एक्चुअली
और जब घर पहुंचते हैं तो एकदम फ्रेश, ऐसा लगता है कि यार अब सुबह हुई है। तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, मतलब मेंटल कनेक्शन इसका बहुत ज़्यादा है।
सो ट्रू। बहुत अभी हम लोग बैठे हुए थे, लंच कर रहे थे हम लोग, तो हम बात कर रहे थे कि कैसे हमारा मैस्कुलोस्केलेटन सिस्टम हमारे अंदर स्ट्रेस केमिकल्स को खा जाता है।
जी।
अगर हमारे अंदर कॉर्टिसोल नेगेटिव केमिकल रिलीज हो रहा है, एड्रेनालिन रिलीज हो रहा है, तो उसको कुछ एक्टिविटी चाहिए।
हम्म।
अगर हम बॉडी से वो एक्टिविटी नहीं दे रहे तो वो हमारे सेल्स को खाएगा।
नहीं करेंगे तो वो डिजीज बन जाएगा।
आज बड़ी से बड़ी बीमारी को लो, वो क्या है? हमारे सेल्स ही तो खराब हो रहे हैं, और क्या है?
जी। हम्म।
हमारे सेल्स के पास तीन कंपाउंड है, एक उसका लाइसोसोम है, एक वो अपना प्रोटीन बना रहा है, और एक उसका डीएनए है।
जी। ओके।
और हमारे 40 ट्रिलियन सेल्स हमारी बॉडी में है।
हम्म।
हर एक सेल अपने आप में अपना चलता फिरता दिमाग है, क्योंकि उसके पास अपनी मेमोरी है, उसके पास अपना डीएनए है, उसके पास अपना जीन है जो वो हमारे पेरेंट्स से लेके आया है।
हम्म। अच्छा, इसीलिए जो लोग बॉडी वेट लॉस करते हैं, जैसे बहुत मोटे हैं, मतलब दसियों साल से मोटे हैं, फिर उन्होंने वेट लॉस किया एकदम, एक जर्नी की पूरी छः महीने एक साल में किया, फिर उन्होंने कहा अब तो मैं पतला हो ही गया, मैं तो हमेशा ही पतला रहने वाला हूँ, और फिर उन्होंने डाइट छोड़ दिया, वापस बैक करके उससे डेढ़ गुना वेट पर पहुंच जाते हैं वो।
हम्म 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 तो जीन्स के पास क्या इंफॉर्मेशन? क्योंकि वो सेल में इंफॉर्मेशन रखी हुई है।
हमारे वो जिम कोचेज भी बोलते हैं मसल मेमोरी।
हम्म।
एक बॉडी बिल्डर जो होता है वो एक्सरसाइज छोड़ दे, थोड़ा बहुत मसल डाउन होगा, लेकिन जैसे ही वो वर्कआउट करना शुरू करेगा वो मसल मेमोरी उसके मसल को वापस गेन कर देगी बहुत जल्दी।
बिल्कुल, ये हमारे सेल्स के, हमारे तेरह तरह के अलग अलग सेल्स हैं, रेड वाइट ब्लड सेल्स अलग हैं, रेड ब्लड सेल्स अलग हैं, प्लेटलेट्स अलग हैं, स्किन सेल्स अलग हैं, फैट सेल्स अलग हैं, हर सेल की अपनी एक मेमोरी है।
जी। जी।
और आज पहले तो ये माना जाता था कि भैया अगर किसी को शुगर या डायबिटीज हुई है तो सबसे पहले कहते थे चेक करो कि क्या आपके फादर या मदर या आपके ग्रैंडफादर, क्यों आपके बाल उड़े, सबसे पहले चेक किया जाता था कि भैया तुम्हारे फादर को पहले चेक करो कि कोई ऐसा तो नहीं है।
बिल्कुल, फैमिली में किसी और को तो नहीं है। हम्म बिल्कुल।
आपके अगर मोटे हो, आपका पतले हो, सारा स्ट्रक्चर जीन से निकल के आता। पहले ये माना जाता था कि अगर किसी को जेनेटिक कोई डिसऑर्डर है वो बदला नहीं जा सकता। एक नई साइंस आई जिसका नाम है एपिजेनेटिक्स, जिसने ये बताया कि आपका जीन्स हर मिनट प्रोग्राम हो रहा है, हर मिनट
ओके, मतलब हम चाहें तो उसको चेंज कर सकते हैं।
हंड्रेड परसेंट चेंज कर सकते हो। और ये जो
तभी मेरे मैं बीच में बात, मुझे बात याद आई बात से कि एक जिम में ना हमारे साथ एक डॉक्टर थे, वो वर्कआउट करते थे। कह रहे माहेश्वरी जब तक एक्सरसाइज करते रहोगे, जब तक पतले रहोगे, छोड़ते ही मोटे हो जाओगे। मैंने कहा क्यों? कह रहे आपके, आपकी जो मसल की मेमोरी ऐसी है, आपका फैट की मेमोरी है। तो मैंने भी कहा यार मैं तो जिद्दी आदमी हूँ, मैंने कहा साला जब तक करता रहूंगा जब तक मेमोरी चेंज नहीं हो जाएगी।
हम्म
<laughs> अच्छा मुझे साइंस नहीं पता था इसका, मुझे सच में मुझे साइंस नहीं पता था, मैं कॉमर्स बैकग्राउंड का स्टूडेंट रहा हूँ, मुझे साइंस नहीं पता था। मैंने कहा था यार ठीक है, अगर जैसे ही मैं वर्कआउट छोड़ूंगा वापस मोटा हो जाऊंगा, पर साला कोई तो ऐसा टाइम होगा कि करते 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 मेरी मसल मेमोरी मसल मेमोरी में बन जाए फैट मेमोरी की जगह।
सो ट्रू,
तो मैंने लगातार करता रहा और अब मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं अब दो साल भी वर्कआउट ना करूं।
आप दस जन्म भी वर्कआउट ना करो, ये मेमोरी आपकी कैरी होने वाली है।
<laughs> अच्छा।
हाँ जी, ये आपकी मेमोरी कैरी होने वाली है आपके साथ।
ओके,
तो इसका मतलब कि हमने अगर किसी अपने एक चीज के ऊपर एक लाइफ में काम किया है तो वो सिर्फ हमारी वो वेस्ट नहीं चली गई, वो इन्वेस्ट हो गई जी।
वो इन्वेस्ट हो गई आगे।
आपने बहुत बढ़िया लेवल अचीव कर लिया, आपने पांचवी क्लास पास कर लिया, अब आप छठी में हो, अब छठी में अच्छा नहीं परफॉर्म करोगे तो पांचवी में तो नहीं डालेंगे।
हम्म, ठीक बात।
अब आप डिग्रेड नहीं हो सकते हो, अब आप अपग्रेड ही हो सकते हो।
हाँ, इसका मतलब वो मेमोरी कुछ नंबर ऑफ ईयर्स में बनती है।
ऐसा नहीं है, कई बार किसी चीज की ना इंटेंसिटी से बनती है। कई बार जैसे आपने देखा होगा, एक बच्चा था, उसके पापा उसे रोज बोलते थे कि बेटा भाग के बस मत पकड़ा कर, वो रोज भाग के बस पकड़ता, हीरोगिरी स्टाइल, भाग के बस मत। पापा दो साल तक लगातार बोलते रहे, बेटा पापा की बात किसको समझ आती है जी, और बच्चा जवान हो रहा हो तो उसको लगता है पापा कौन है।
हम्म, ठीक बात।
एक दिन वो बस पकड़ रहा था, उसने आगे वाली बस में किसी को अपनी तरह बस पकड़ते हुए देखा, वो गिरा, दूसरा बच्चा जिसको देखा बस उसके टांग के ऊपर से।
हम्म हम्म
वो दिन था, आज का दिन है, उसने भाग के बस नहीं पकड़ी। क्यों? क्योंकि उसकी इंटेंसिटी, जो इवेंट हुआ ना, उसकी इंटेंसिटी बड़ी खतरनाक पावरफुल थी।
बिल्कुल।
कई बार छोटी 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 बूंद पड़ती रहे, सौ सोनार की करते रहो, लेकिन वो इंटेंसिटी कम है, एक लोहार की मिले तो वो पत्थर चीर देती है।
एक लोहार की जो, क्या बात है।
तो डिपेंड इस चीज पर करता है कि आपकी कितनी, जैसे आपके अंदर ना एक दीवानगी डेवलप हो गई कि मुझे अपना ट्रांसफॉर्मेशन करना है, तो अब ये दीवानगी आपके अंदर हो सकता है एक ही महीने में आपके पूरे सेल्स को ट्रांसफॉर्म कर दे।
जी। जी,
तो यही हम बात कर रहे हैं कि वो जो सेल्स की अपनी एक मेमोरी है वो कहां से आ रही है? वो आ रही है हमारी स्टेट से। हमारी स्टेट कहां से आ रही है? वो आ रही है हमारे इमोशंस और फीलिंग से।
हमारे माइंडसेट से।
हम emotion is the language of your brain and feeling is the language of your body.
ji.
और ये दोनों कहां से आ रही हैं? ये आ रहे हैं आपके थॉट्स।
थॉट से।
क्या सोच रहे हो, कैसा सोच रहे हो। अक्सर आप देखोगे कि जितने भी लोग लाइफ में कुछ बड़ा करते हैं ना, उनकी स्टेट चेंज होती है।
जी।
मैं लोगों की स्टेट के ऊपर काम करता हूं और आप देखो, इसको एक आम इंसान स्टेट को पता है क्या बोलता है?
जी।
इसको बोलता है मूड।
हम्म, मूड नहीं है, बिल्कुल भाई, ठीक कह रहे हैं।
मेरा मूड ठीक नहीं है। कहां से आया ये, कहां है, ढूंढ के दिखाओ,
हम जिम में भी देखते हैं, कुछ लोग मिलते हैं, भाई साहब कल नहीं आए आप, कल यार मूड नहीं था मेरा।
कहां से है, कहां रखा है मुझे बताओ, ढूंढ के दिखाओ कहां है मूड, कहां से रख।
<laughs>
ये हमारा थॉट जो है, जो हम उस टाइम पर फील कर रहे हैं, वही हमारा मूड बनाता है।
हम्म,
मूड लंबे समय तक बना रह जाए वो टेम्परामेंट होता है, टेम्परामेंट थोड़े और लंबे समय तक बना रह जाए वो पर्सनैलिटी होती है।
क्या बात है।
तो अगर हमने मूड को बदलना सीख लिया ना, हम पर्सनैलिटी को बदल सकते हैं। लेकिन अगर अपने मूड को, स्टेट को नहीं बदला।
वैसे मैं अलग से पूछने वाला था कि भाई मतलब स्ट्रेस ना आए, ये प्रॉब्लम ना आए, इसका सोल्यूशन क्या है, पर आपने बहुत अच्छे तरीके से इसको मेरे क्वेश्चन को ही समाप्त कर दिया इसमें कि भाई ऐसे डिफाइन कर दिया कि मूड से लेकर वो आपकी पर्सनैलिटी तक कैसे बनता है। एक बार और दोबारा थोड़ा सा और बताएं सर, ताकि लोग जो स्ट्रेस में हैं वो ये बात समझ जाएं कि कैसे मुझे उसको मैनेज करते हुए अपनी लाइफ को बेस्ट बनाना है।
मैं एक बहुत ज़रूरी चीज़ यहाँ पर बताना चाहूँगा जो अभी हमारी बात से भी निकल कर आ रही थी कि हर एक चीज़ साइकोसोमैटिक है। तो मैं नॉर्मन कज़न की बात कर रहा था, वहां से इसको मैं अच्छा रिलेट कर पाऊंगा। नॉर्मन कज़न ने अपने डॉक्टर से पूछा कि भैया, जो मेरे को बिना किसी खाने पीने के अगर मुझे ये बीमारी सिर्फ नेगेटिव सोचने से हुई है, उसने एक्सेप्ट किया कि हाँ मेरे अंदर अनवर्दीनेस की फीलिंग है, मेरे को चाइल्ड अब्यूज मिला है, तो उसने कहा क्या ये नेगेटिव इमोशन अगर बीमारी दे सकते हैं तो पॉजिटिव ठीक भी तो कर सकते होंगे।
जी ठीक बात है,
डॉक्टर वो स्केप्टिकल, उसने कहा हाँ शायद हो सकता है, ठीक। उसने कहा भैया रहने दो, मुझे मेरी बात का सॉल्यूशन मिल गया।
मिल गया।
उसने अपना जी एक दोस्त पकड़ा। जिंदगी में एक दोस्त ऐसे होना चाहिए
motivational speaker.
जो नहीं, जो कि आप, जो कि आपके साथ मतलब किसी भी मोड़ पे खड़ा हो।
<laughs> नहीं नहीं, motivational speaker होना चाहिए सर दोस्त। जी
वो आपकी मदर हो सकती है, आपके फादर हो सकते हैं, आपका भाई, आपकी बहन, आपकी बीवी, आपका हस्बैंड, आपके बच्चे, आपके दोस्त, कोई भी एक इंसान। मैं कहता हूं हर इंसान की जिंदगी में एक इंसान जरूर ऐसा होना चाहिए जो किसी भी तरह से आपके साथ खड़ा हो।
जी।
उस नॉर्मन कजन के दोस्त ने उसको कहा कि चल भाई एक कमरा लेते हैं, लॉरल एंड हार्डी की टेप्स मंगवाते हैं। उस जमाने में वो बड़े कॉमेडियन होते, लॉरल एंड हार्डी और चार्ली चैपलिन।
हम्म,
उस जमाने में वीसीआर होते थे, उसमें ऐसे करके टेप कैसे डलती थी।
कैसे डाल के, हाँ
तो उन्होंने जो लॉरल एंड हार्डी की टेप्स मंगाई, वो कहते कि जो दस गोली खाने से मेरे को दो घंटे की पेनलेस स्लीप मिलती थी, अब सिर्फ पंद्रह मिनट हंसने से मुझे दो घंटे की पेनलेस स्लीप मिल रही थी बिना गोली खाए।
ग्रेट,
और छह महीने के अंदर वो इंसान जिसको डॉक्टर ने बोला कि तुम या तो मर जाओगे या बेड रिडन रहोगे या ऐसे ही, वो कहते जब मैं चिल्लाता था ना, एक एक किलोमीटर दूर तक आवाज जाती थी, ऐसी डिजीज थी। छह महीने के अंदर ही गॉट आउट ऑफ इट।
ग्रेट,
वो कहते जी मैंने चौबीस घंटे हंसना शुरू किया पागलों की तरह। मैं आपको एक बड़ी छोटी सी इंफॉर्मेशन, मैं सभी स्ट्रेस जो जिंदगी में हर मोमेंट पे छोटा छोटा स्ट्रेस आता रहता है, मैं देना चाहूंगा।
जी
हमारा जो एक एक सेल है ना, एक एक सेल, हमारे चालीस ट्रिलियन सेल और अस्सी बिलियन न्यूरॉन्स, सब बदल रहे हैं, नए आ रहे हैं।
ओके।
आपकी जो स्किन है ये नई आ रही है, इसके नीचे की लेयर ऊपर आती जाती है। जैसे हमारे नेल्स बढ़ते हैं, हमारे हेयर बढ़ते हैं, नीचे नई लेयर पैदा हो रही है, ऊपर की लेयर जा रही है, वो उसको हम डेड स्किन बोलते हैं।
ओके, हाँ, घिसती जा रही है ऊपर के, हाँ बिल्कुल। हम्म, हम्म।
सांप अपनी कैंचुली छोड़ देता है, हम भी छोड़ते हैं, बस दिखती नहीं है क्योंकि वो बड़े माइक्रो लेवल पर होती है।
जी। जी।
हमारा हर एक सेल जा रहा है और तीस दिन के अंदर हमारी स्किन का सेल बदल जाता है जी,
ओके, मतलब रिन्यू हो जाती है स्किन।
रिन्यू नया आ गया। और बॉडी का हर एक टफेस्ट से टफेस्ट सब्सटेंस सेल भी 120 दिन के अंदर बदल जाता है।
अच्छा,
अगर हमारी हड्डी टूटती है तो क्या वो दवाई से ठीक होती है?
हाँ ठीक बात, वो तो एक रिलैक्स रिलैक्स करते हैं और उसको बाइंड कर लेते हैं, एक, एक जगह रोक लेते हैं।
हम उस पर प्लास्टर लगाते हैं। बॉडी के अंदर एक कैपेसिटी, कैपेबिलिटी है जिसको बोला गया होम्योस्टेसिस, यानी खुद को ठीक करने की एबिलिटी, हीलिंग पावर, प्राण शक्ति जिसको हमारे वेदों ने बोला, वो हमारे अंदर है।
हम्म। जी। जी।
अब जो हमारा सेल बदल रहा है, अगर एक सेल में बीमारी है, मैं बीमारी का नाम नहीं लेता, नहीं तो कई बार लोग अक्सर ऑफेंड हो जाते हैं। कोई भी एक हमको एक बीमारी हो गई, गंदी बीमारी है, नए सेल जो आने वाला है उसको कैसे पता कि तुझे भी बीमार होना है?
हम्म, माइंडसेट।
वो तो नया आ रहा है, वो तो नया आ रहा है, फ्रेश है, उसको कैसे पता?
हम्म। जी।
जो पुराना सेल है वो अपनी मेमोरी नए को पास ऑन करके जाता है।
ओके।
नॉर्मन कजन को समझ आ गया, उसने कहा तीस दिन तक सिर्फ हंसूंगा, और तीस दिन तक जब वो हंसा तो उसको लगा कि ये तो बात बन रही है। जो दस गोली खाने से होता था पंद्रह मिनट हंसने से हो जा रहा है, क्योंकि हंसने से, खुश रहने से हमारे अंदर पांच केमिकल रिलीज होते हैं, डोपामिन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन, एंडोर्फिन्स, और पांचवा है, बड़ा खूबसूरत नाम है, इसका नाम है एनेंडामाइट।
जी।
संस्कृत के आनंद शब्द से इसको लिया गया जो हमारे अंदर रिलीज हो।
हम्म, हम्म।
ये पांचों एक साथ पता है कब रिलीज होते हैं?
जी।
जब हम खुश होते हैं।
ग्रेट।
इसीलिए मैंने बोला जिसने अपने काम से मोहब्बत कर ली, अरे बीमारी बीमारी छोड़ो, पैसा वैसा सब, मतलब सब बाय प्रोडक्ट है।
वो तो खुश होगा ही होगा।
कई बार लोग पूछते हैं सर पैसा कैसे कमाएगा? कुछ नहीं करो, खुश हो जाओ, किसी को खुश कर दो, अपने काम से मोहब्बत कर लो, सब पीछे पीछे आएगा।
जी।
नॉर्मन कजन ने पागलों की तरह कहता पेट पकड़ के हंसता था, पेट दर्द हो जाए ऐसा हंसता था, छह महीने के अंदर ठीक।
जी।
क्यों? क्योंकि मूड बदल लिया। तो आपको अपना मूड बदलना है, स्टेट बदलनी है। स्टेट आपका टेम्परामेंट बदलेगी, टेम्परामेंट आपकी पर्सनालिटी बदल देगी। और अगर एक बार अपने दिमाग को ये खुश रहने की ट्रेनिंग दे ली ना थोड़ी सी,
जी। सर ये तो बात रही कि भाई आपने इसके बारे में गाइडलाइंस दी हैं। अब काफ़ी सारे लोग हैं, देखिए हम कई चीज़ों की जानकारी लेने के बाद जब तक उसको सीखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तब तक हम लाइफ में आगे नहीं बढ़ेंगे। तो ये सारी चीज़ आपके माध्यम से कैसे सीखी जा सकती है? आपकी क्या वर्कशॉप्स होती हैं, सेमिनार्स होते हैं, ऑनलाइन सेशंस होते हैं, ऑफलाइन सेशंस होते हैं, और कहाँ आपके बारे में हम बहुत सारी चीज़ों को जान सकते हैं? मैं तो सबसे पहले ये कहूँगा कि anurag rishi सर का आप Youtube Channel जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वहाँ आपको बहुत सारी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन लाइफ से संबंधित, फाइनेंस से संबंधित, आपकी पर्सनैलिटी से संबंधित बहुत सारी जानकारी आपको वहाँ मिलेगी। साथ में सर आपके नेक्स्ट सेमिनार और वेबिनार कब और कहाँ हो सकते हैं, उसकी जानकारी कैसे मिलेगी, इसके बारे में ज़रूर बताएं।
देखिए पहली बात तो ये कि हमारी सारी जानकारी और हम यहाँ लगातार मिलते रहेंगे, लेकिन उसके साथ ही हमारी जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन या हमारे इवेंट्स या कोर्सेज के बारे में जो रहती है वो हमारी वेबसाइट www.anuragrishi.com और उस पर सारी इन्फॉर्मेशन रहती है।
जी।
हमारे अपकमिंग इवेंट्स जो भी फिजिकल ऑनलाइन जितने भी इवेंट्स होते हैं, इनफैक्ट मैं बहुत से लोगों के लिए फ्री इवेंट्स भी लगातार कंडक्ट करता रहता हूँ लोगों के माइंड के ऊपर काम करने के लिए, तो वो भी इवेंट लगभग हर महीने में एक दो बार इवेंट वो होता है, उसकी भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हमारी वेबसाइट पर आप सबको मिल जाएगी।
जी।
और
और एक हम काम और करेंगे सर, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके Youtube Channel का, वेबसाइट का लिंक देंगे, कोई डायरेक्ट आपको वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकता है।
श्योर श्योर श्योर
मैं एक बात कहता हूँ सर, कई बार कहते हैं ना कि लोग जीवन में सफल हुए हैं वो कुछ सफलता के सिद्धांतों को फॉलो करके हुए हैं, लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता। कुछ लोग जाने अनजाने में सफल हो गए और सफलता हासिल करने के बाद जो जो उन्होंने किया था वो सिद्धांत बन गए।
सिद्धांत बन गए।
ठीक है, ये बात मैं इसलिए समझ पा रहा हूँ कि मुझे नहीं पता था कि ऐसा होता है कि स्ट्रेस रिलीज कैसे हो रहा है, जिम में मसल मेमोरी कैसे चेंज हो रही है, मैं तो लगातार करता चला गया। बाद में वो सिद्धांत आपने प्रूव कर दिया कि आप जो बात कर रहे हो बिल्कुल कोरिलेट करती है। तो फ्रेंड्स, ये वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन ना आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें और सर के Youtube Channel को, वेबसाइट को ज़रूर लॉगिन करें, Youtube Channel को सब्सक्राइब करें ताकि ये रेगुलर इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। आप वर्कशॉप, सेमिनार ज़रूर अटेंड करें और आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं डॉक्टर amit maheshwari और मेरे साथ में अनुराग सर आपके सुनहरे भविष्य की हम लोग कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत।